पूजा तकनीकी तोर पर कुछ गरबड़ी होने की वज़े से मैं शुरू से आप से नहीं जुड़ पाया खेद है जहां तक आप माहौल की बात कर रही है देख़िए बहुत बार ये कहा जाता है देश की जंता जो है वो किसी भी पत्रकार किसी भी नेता किसी भी तिंकर किसी बी दर्शनिक से ज् Unterschied से ज्यादा देश की जंता समझदार है और वो अपना फैसला सुनाती है जब तो उसका अंदाजा पहले से नहीं लगा पाते हैं देखिए एक बात कल के नतीजों से ये साफ होती है कि देश की जनता ने ये तो कहा है कि प्रधान मुंतिर नरिंद मोदी बनने चाहिए लेकिन ये नहीं कहा है कि मोदी की सरकार मोदी की गैरेंटी उसे पसंद आई है उसे इंडिये की सरकार चाहिए उसे भारती जनता पार्टी की सरकार चाहिए मोदी की गैरेंटी मोदी की सरकार पर उसने ठपा नहीं लगाया दूसी तरफ विपक्ष को ताकत तो दी है मगर इतनी ताकत नहीं दी है कि वो मोदी को हटा करके देश पर शासन करे उसे मजबूत बनाया है और इस लोकतंत्र को इस जन्ता ने अपने वोटों से मजबूत बनाया है और जब तमाम तरह की बातें तम… चुशर बजाशू अथो मैं इटो गूंड़ा उम्हरे हर पल मनाओ केसरी देवाहर विमर्ड बुलो जुबा केसरी तवाम तरह की ये बाते हो रही थी कि संस्थाओं पर हमला हो रहा है ताना शाही आ रही है देश में तवाम चीजों पर बोलने पर रोक है तो तमाम तरह की बातें विपक्ष कर रहा था, समीधान की रच्छा करना है तो ऐसी इस्तिती जनता ने दी है, जिसमें सब comfortable इस्तिती में है विपक्ष खुश है कि उसे ताकत मिली है, और सत्ता पक्ष खुश है कि उसे बस सरकार बनाने का मौका मिला है निरंकुश रहने का या बहुत ताकतवर होने का उसे मौका नहीं मिला है दूसरे सब लोग खुश है, ऐसा नतीज़ा आया, कल से आप WhatsApp मेसेज भी देख रही होगी लोगों ने बनाया हूँ, ऐसा नतीज़ा आया कि सब खुश है, लेकिन अगर इसके राजनितिक अर्थ और माइने निकाले जाएं तो मेरी समझ से इस पूरे चुनाओ का Man of the Match अखलेश यादो बने है मुलाइम सिंग यादो मुख्यमंत्री रहते 2004 में 34 सीटे उत्रपरदेश से जीतने में कामियाब हुए थे बहुत जाएदा विसम परिष्थितियों में, मैं कहूँगा प्रतिकूल परिष्थितियों में रहते हुए अखलेश यादो ने जातिगत समीकरण के आधार पर जो टिक्टो का बटवारा किया मैं पहले से कह रहा था कि नतीजे 2019 से जादा नहीं हो सकते 2019 में जिस तरह से 18-20 सीटे विपक्ष के पास थी, उसी तरह की सीटे जमीन पर दिख रही थी लेकिन अगर अखलेश यादो का समाजिक समीकरण टिक्टो के बटवारे का काम कर गया तो वो सीटे कहा तक जाएंगी इसका अंदाजा लगाना मुश्किल है और हुआ वही कि मैं गलत हुआ अखिलेश यादों का सामाजिक समीकरड के हिसाब से टिकट बाटने का फार्मूला बहुत हिट हुआ जो जहां फारवर्डों ने फारवर्ड टिकट मिला वहां अखिलेश यादों को यानि समाजवादी पार्टी को यानि साइकल को वोट दिया ये बहुत बड़ी बात है, फारवर्डों ने साइकल को वोट दिया, कुश्वाहा ने जो पिछले त्यार चुनाओं से बीजेपी को छोड़ के मौरौा कुश्वाहा सैनी कहीं ने जा रहे थे, कुश्वाहा मौरिया सैनी ने, मौरिया ने वो अखिलेश यादों की साइकल को वोट किया, पासवान ने किया, निशाद ने किया, शाक के ने किया, मौरिया ने किया, ये उनकी बहुत बड़ी उपलब्दी है, अखिलेश यादों को मैं मैन अफ दे मैच कहूंगा इस पूरे चुनाओं का, एमवाई सभी करण, यानि मुस्लिम यादों की पार्टी कही जाने वाली समाजवादी पार्टी, जो कि मेरे कई कारकरम में आपने देखा भी होगा, जब मैं लोगों से बात करता था, तो मुझे कई बार ये भरम होता था, कि हर आदम, नेकिल या मुदी का विरोध, समाज वोटों की वज़े से, इनके वोटों को पाकर, अकलेश यादों का आकड़ा पंदर सतरे से उपर नहीं जाता है, लेकिन अकलेश यादों ने सारी सारे समीकरण धुस्त कर दिये, और एक अकिला आदमी, जिसने प्रधान मंतीर नरिद मोदी को पूर बहुमत से आने से रोक है, उनका नाम अकलेश यादों है, और आज पूरा दिन है कि अकलेश यादों को मैन अफ दो मैच कहा जाए, और ये कहा जाए, कि उन्होंने वो सारे समीकरण तोड़ दिये, और उत्तपरदेश जहां भारती जनता पार्टी सबसे मजबूत इस्तिती में दिखाई दे रही किसी को कमतर आका नहीं जाना चाहिए, पिछले आठ महीनों से इस देश में सबसे जाएदा मजाक और उपहास उड़ाया जाना वाले राजनितिक का नाम नितीश कुमार है, हर आदमी दस साल के बच्चे से लेके नबे साल के बुड़े तक नितीश कुमार को मजाक और उप बहास का बिक्ति समझ कर उन्हें पल्टू चाचा से लेके उन्हें जो भी उपादी दी जा सकती थी, वो दी गई, लेकिन नितीश कुमार ने साबित कर दिया कि अगर प्रधान मंती नरिद मोदी इस देश के प्रधान मंतरी बनते हैं, तो नितीश कुमार की वज़े से बन जिनीत में वही आदमी हीरो होता है, जिसे जनता ताकत देती है, नितीश कुमार तमाम उपहास और मजाक उड़ाए जाने के बावजूद, आज की तारीक में जब हम पांच जून को बात कर रहे हैं, देश के सबसे माजबूत राज नितीश का सबसे ताकतवर पॉलिटीश अगर कोई है, तो सिर्फ दो, एक चंद बाबू नाइडू, एक नितीश कुमार, और दोनों को एक समय में राइट आफ कर दिया गया था, दोनों को उपहास का पात्र बनाए गया था, दोनों के वापस ना आने की इबारत, दोनों के वो कहते हैं ना, फातिहा पड़ दिया कर सकते हैं कि वो प्रधाल मंत्री बने कि ना बने, चार दिन में लोगतंत्र ने ऐसा खिल किया है, बिलकुल, और अगले दो दिन बहुत इंपोर्टेंट इस बीच, आज ये बैटकों का दौर भी जारी रहेगा, अच्छा, फकल रसन चन्जी कुछ क्याना चाहरे हैं, बो